StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों रिसेंटली qatar और european union के बीच में कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से जो लोग हैं european union के वो बहुत ज़्यादा शॉक में है। मतलब कि जहां तक डेमोक्रेसी की बात कही जाती है, कहा जाता है कि एक एग्जाम्पल है Europe अपने आप में, उसको एक बहुत बड़ा धक्का मिला है। क्योंकि यहां पर अगर आप देखोगे मिडिल ईस्ट में, गल्फ कंट्रीज में एक छोटा सा देश है qatar। अब qatar में आपको पता है कि ऑलरेडी इस समय काफ़ी चर्चा हो रही है फीफा वर्ल्ड कप की। तो फीफा वर्ल्ड कप का यहां पर क्या रिलेशन है, यहां पर qatar ने एग्जैक्टली किया क्या है european union के अंदर जिसकी वजह से एक qatargate scandal बताया जा रहा है। तो इसको डिटेल से मैं आपको बताऊंगा, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, कल से that is nineteen of December से हमारा जो SIP plus का प्रोग्राम है UPSC prelims के लिए ये स्टार्ट हो रहा है, सक्सेस इन prelims प्रोग्राम। इसमें बेसिकली क्या किया जाएगा, जो, जो भी लोग अगले साल UPSC prelims का exam दे रहे हैं उनके लिए 200 plus hours of live revision classes, जी हाँ लाइव क्लासेस कराई जाएंगी, जिसमें स्टैटिक और current affairs का जो इंटीग्रेटेड पढ़ाई होता है वो सब कुछ कराया जाएगा। इसके अंदर आपको जो बुक्स हैं आपके घरों तक भेजे जाएंगे, आप ऑल इंडिया जो ओपन टेस्ट होता है वो दे सकेंगे। बहुत कुछ है इसके अंदर, स्पेसिफिकली जिसको prelims निकालना है अपना, तो यहां पर आपको कोड इस्तेमाल करना है अंकित लाइव हमारे वेबसाइट या फिर ऐप पे जाके, या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। एंड सिर्फ 6000 में ये पूरा कोर्स आप ले सकते हैं। सो हरी अप, यहां पर देरी मत करिए, कल से ही स्टार्ट हो रहा है। या फिर इसके अलावा ऑप्शनल बैचेस हो गए या फिर NCERT बहुत कम दाम पर, again you have to just use the code Ankit live ताकि आप इसको ले पाएं। इसके अलावा और अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, बताया जा रहा है कि एक corruption scandal हुआ है जो कि Europe को पूरा हिला कर रख दिया है। क्योंकि Europe के अंदर आपको पता होगा जो पूरा european union है, आपको पता है इसके अंदर 27 कंट्रीज आते हैं, पहले 28 होते थे लेकिन यूके यूनाइटेड किंगडम इससे बाहर हो गया, तो इस समय 27 कंट्रीज हैं। तो क्या होता है कि हर एक देश का अपना खुद का पार्लियामेंट तो होता ही है, जैसे भारत के अंदर हमारा पार्लियामेंट है, लोकसभा राज्यसभा ये सब तो होते ही हैं, लेकिन क्योंकि ये अपने आप में एक बहुत बड़ा समूह है european union का, इनका खुद का भी एक ज्वाइंट पार्लियामेंट होता है जिसको कहते हैं european parliament. और राइट साइड में आप देख सकते हो इसकी जो मीटिंग है यहां पर फ्रांस में होती है, बेल्जियम में होती है, ये आपका european parliament है। इसमें 705 मेंबर्स होते हैं और इसके अंदर जो लीडर्स हैं, बेसिकली जो मेंबर्स हैं european parliament के, उनको भी यहां पर european union के जो जो सिटीजन्स हैं वो यहां पर डायरेक्टली चुनते हैं। तो european parliament की जो वाइस प्रेसिडेंट है, सोच के देखिए, european parliament की जो वाइस प्रेसिडेंट है ईवा केली, उनको यहां पर अरेस्ट कर लिया गया है। और बेसिकली बताया यह जा रहा है कि उन्होंने कतर की बहुत सारी सहायता की है, कतर की मदद की है और एक पूरा बड़ा scandal जो है वो सामने आया है। तो चलो थोड़ा सा और अच्छे से देखते हैं ये Qatargate scandal है क्या। देखो ये सारी चीजें नाइन्थ दिसंबर के मॉर्निंग में सामने आई, जब बेल्जियम पुलिस ने कई सारे रेड किए ब्रुसेल्स के अंदर, आसपास के इलाके में, और लगभग छह लोगों को पकड़ लिया, जिसमें कई सारे जो प्रोमिनेंट पॉलिटिशियंस हैं उनका भी नाम सामने आया है, जिसमें सबसे बड़ी पॉलिटिशियन जैसा मैंने बताया कैली। कैली जैसा कि मैं आपको बोल रहा था कि she is the vice president of European Parliament, लेकिन ये कौन से कंट्री से बिलोंग करती हैं? बेसिकली ग्रीस से बिलोंग करती हैं। और इसके अलावा यहां पर जो european parliament के फॉर्मर मेंबर हैं एक और, उनको भी अरेस्ट किया गया है मनी लॉन्ड्रिंग, लॉन्ड्रिंग के चार्जेस पर, corruption scandal के चार्जेस पर। और यहां पर बताया यह जा रहा है कि जो कैली हैं, जो वाइस प्रेसिडेंट हैं european parliament की, उन्होंने european union के जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनको इन्फ्लुएंस किया है कि कतर के साथ मिलकर यहां पर हम काफी कुछ कर सकते हैं, कतर एक बहुत ही अच्छा कंट्री है। और बताया यह जा रहा है कि कतर ने बहुत सारा पैसा कैली को दिया था। I hope कि आप समझ पा रहे होंगे। कतर ने, ये जो देश है कतर, उन्होंने european parliament की जो वाइस प्रेसिडेंट है कैली, उनको बहुत सारा पैसा दिया और उसके बदले में कैली ने यहां पर मदद की कतर की। किस तरह की मदद वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन शॉर्ट में ये समझिए उन्होंने जो कतर की छवि है उसको अच्छा करने का कोशिश किया है Europe के अंदर। और इसके साथ साथ बताया जा रहा है कि जो पुलिस ने अरेस्ट किया, रेड किया, उसमें कई सारे जो प्राइवेट लोकेशंस हैं कैली के, वहां पर उनके बहुत सारे पैसे, डॉलर्स, यूरो वो जमा जब्त किया गया है। अब क्वेश्चन ये है कि कतर को क्यों इन्फ्लुएंस चाहिए था, कतर ने आखिर कैली को क्यों पैसा दिया, कतर को क्या चाहिए था? देखो यहां पर कई सारे रीजंस बताए जा रहे हैं, जिसमें दो तीन मेन कारण है वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहला कारण यह है कि क्योंकि आपने देखा होगा कि रशिया और european union के बीच में इस समय ऑलरेडी प्रॉब्लम चल रहा है। अब european union कह रहा है कि रशिया का जितना भी गैस है हम उसको बैन कर देंगे, लेकिन european union को गैस तो चाहिए ना, कहीं ना कहीं से तो गैस चाहिए। तो यहां पर कतर ने एक प्रकार से कैली के माध्यम से यह डील कराने की कोशिश की कि अब european union जितना भी गैस खरीदना चाहता है वो बेसिकली कतर से खरीद सकता है। क्योंकि याद रखिएगा कतर बेसिकली अगर आप देखोगे ना तो क्रूड ऑयल बहुत कम प्रोड्यूस करता है, मतलब ना के बराबर बहुत कम करता है, लेकिन कतर सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करता है वो है आपका नेचुरल गैस। और european union को नेचुरल गैस की आवश्यकता है, कतर बड़ी मात्रा में उसको सप्लाई कर सकता है। इसीलिए कतर ने यहां पर घूस देकर, एक प्रकार से आप कह सकते हैं कैली को घूस देकर यहां पर यह इंफ्लुएंस करने की कोशिश की कि जो भी Europe अब, अब जो खरीदना चाहता है गैस वो कतर से ही खरीदे। और मैं आपको ये बता दूं कि ऑलरेडी जर्मनी ने एक डील कर लिया है कतर के साथ कि जो एलएनजी की सप्लाई होगा वो कतर करेगा, क्योंकि रशिया से तो सप्लाई जो है वो कम हो रहा है, राइट। तो पहला कारण ये हो गया। दूसरा यहां पर मैं आपको बताता हूं कि कतर के ऊपर बहुत सारे इल्जाम लग रहे हैं ह्यूमन राइट्स अब्यूज को लेकर। आपको पता होगा फीफा वर्ल्ड कप 2022 जो हुआ है उसके प्रिपरेशन में यहां पर जो कंट्रोवर्शियल लेबर सिस्टम है मिडिल ईस्ट के अंदर, जिसका नाम है कफाला सिस्टम, कफाला सिस्टम को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया और बोला गया जिस तरह की पॉलिसीज हैं एलजीबीटीक्यू कम्युनिटीज को लेकर कतर का अच्छा नहीं है। कतर में आपने देखा एक दो जो जर्नलिस्ट हैं उनकी भी मौत हुई है। तो बेसिकली क्या है कि कतर ये चाहता था कि जो ह्यूमन राइट्स के आरोप लग रहे हैं कतर के ऊपर वो बेसिकली ना लगें, और इसीलिए उसने कैली को पैसा दिया और कई सारे पॉलिटिशियंस को पैसा दिया ताकि यहां पर उसके ह्यूमन राइट्स अब्यूज को छुपाया जा सके। और आपको याद होगा यहां पर जो सामना, सामने आया है आंकड़ा, उसमें बताया जा रहा है 6000, 7000 इतने सारे जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं जो कतर में हैं उनकी मृत्यु हुई है ये सारे स्टेडियम्स को बनाने में। और साथ ही साथ बताया यह जा रहा है कि इसमें ज्यादातर आपको इंडियंस देखने को मिलेंगे। तो जाहिर सी बात है इसका डायरेक्ट रिलेशंस आपको इंडिया के साथ भी देखने को मिलता है। तीसरा कारण मैं आपको एक और चीज बताता हूं। एक्चुअली क्या है कि कतरी जो सिटीजन्स हैं वो Europe जाना चाहते हैं, तो कतर के सिटीजन्स के लिए जो वीजा है Europe के अंदर उसमें रिलैक्सेशन किया जाए, वो आराम से Europe का वीजा ले सकें, इसके लिए भी इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहा है कतर। और इन्हीं सारे कारणों की वजह से बताया जा रहा है कि कतर ने यहां पर european union के कई सारे जो मेंबर्स हैं, पार्लियामेंटेरियंस हैं, बड़े उच्च पदों पर लोग हैं, उनको घूस दिया, उनको पैसा खिलाया ताकि ये सारी जो चीजें कतर को चाहिए थी वो यहां पर हासिल हो सके। लेकिन क्वेश्चन यहां पर यह भी आना चाहिए, चलो कतर तो ये सारी चीजें चाहता था, लेकिन क्या यहां पर जो उसने घूस दिया उसके बदले में उसको कुछ हासिल हुआ था? यस, ये मैं आपको बता दूं, जो वाइस प्रेसिडेंट हैं कैली की जो मैं बात कर रहा हूं, उन्होंने डेफिनेटली डिफेंड किया कतर का ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड। जब बहुत सारा क्रिटिसिज्म हो रहा था कतर के ऊपर कि कतर सही नहीं कर रहा है, वो ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशंस करता है, लेकिन कैली ने यहां पर एक्टिवली होकर बहुत सारे वॉइसेज रेस किए और ये कहा कि नहीं, कतर का जो पॉलिसी है, जो ह्यूमन राइट्स पॉलिसी है, उसको हमें क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए, वो काफी अच्छा है। इसके अलावा उन्होंने भी यहां पर जो वीजा वाला पूरा मामला था उसको लेकर भी सपोर्ट किया कि जो कतरी सिटीजन्स हैं उनके लिए वीजा रिलैक्सेशन करना चाहिए। तो ये सारी जो चीजें हुई हैं उसको लेकर आगे चलकर पता चला है कि हाँ, यहां पर कतर को पूरी तरह से डिफेंड किया जा रहा था इन लोगों के द्वारा जिन्होंने कतर से घूस लिया। इसके अलावा क्वेश्चन ये है कि और कौन-कौन से लोगों को अरेस्ट किया गया। देखो, एक तो मैं आपको ये बता दूं, यहां पर जो कैली हैं और एक पेंजेरी मैं आपको बताया, उन्होंने एक एनजीओ चला रहे थे ये लोग, और इस एनजीओ का नाम था फाइट इंप्यूनिटी, और इसी एनजीओ के माध्यम से यहां पर सारा पैसा लिया जा रहा था। इसके अलावा इस एनजीओ से जुड़े और भी कई लोग हैं जिनको अरेस्ट किया गया है। और साथ ही साथ एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताता हूं, एनजीओ के अंदर जो बोर्ड के मेंबर्स हैं उसके अंदर फॉर्मर फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर भी इन्वॉल्व हैं, इटली के फॉरेन मिनिस्टर भी इन्वॉल्व हैं, और ये सारे लोग अभी स्कैनर में हैं, हो सकता है इनको भी अरेस्ट किया जा सके। इसके अलावा मैं आपको एक और चीज बताऊं, Vice president of European Commission, ध्यान रखना ये जो कैली है वो वाइस प्रेसिडेंट है european parliament की, लेकिन मैं बात कर रहा हूं vice president of European Commission, उनके ऊपर भी कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं क्योंकि उन्होंने भी एक प्रकार से कतर का जो लेबर रिफॉर्म्स है उसको प्रेस किया था। तो लेकिन देखना होगा कि एग्जैक्टली उनको पैसा दिया गया था कि नहीं कतर की तरफ से। लेकिन एक बहुत बड़ा और लगातार डे बाय डे बताया जा रहा है कि यहां पर कई सारे जो बड़े उच्च पदों पर लोग हैं उनको अरेस्ट किया जा रहा है Europe के अंदर। अब कंक्लूजन क्या निकलता है? देखो कंक्लूजन यही है कि Europe के लोग बहुत ज्यादा इस समय शॉक में हैं, क्योंकि Europe को जैसे मैंने बताया कि एग्जाम्पल दिया जाता था वहां पर तो scandal होता नहीं है, इस तरह की चीजें नहीं होती हैं, और कतर से इतना सारा पैसा लेना और उसके माध्यम से कतर की मदद करना एक बहुत बड़ा झटका है पूरे european union के लिए। और इसी को देखते हुए ग्रीस के अंदर जो पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करती थी ईवा कैली, उनको निकाल दिया गया है, मतलब उस पॉलिटिकल पार्टी ने ईवा कैली को अ, हटा दिया है। इसके अलावा यहां पर जो यूरोपियन कमीशन की प्रेसिडेंट हैं वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में आ गई हैं, उनसे कई सारे सवाल पूछे जा रहे हैं, लेकिन लगातार वो क्वेश्चंस को डक कर रही हैं कि नहीं, वो सवाल का आंसर देना नहीं चाहती। इस तरह की लगातार चीजें हो रही हैं। और इनफैक्ट यहां पर मैं आपको बताऊं तो european union के अंदर यहां पर ये जो देश आप देख रहे हो ना हंगरी, ठीक है, इसके जो प्राइम मिनिस्टर है इनका नाम है विक्टर ओरबान, उनके ऊपर बहुत सारा आरोप लगता है डेमोक्रेसी को लेकर, वो सही नहीं कर रहे हैं, अथॉरिटेरियन रिजीम चला रहे हैं। तो उन्होंने एक प्रकार से अब मॉक किया है कि अब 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 क्या हुआ, आप तो हमारे ऊपर सवाल उठाते थे, लेकिन अब आपके ऊपर क्या हुआ जब यहां पर कई सारे scandal सामने आ रहे हैं। तो एक बहुत बड़ा मुद्दा सामने आया है, बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से ये जो Qatargate scandal है वो सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो european union कब स्टैब्लिश किया गया था? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया दोस्तों, कल से SIP प्लस का प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है। Don't miss this, you have the last chance to join this class and use the code Ankit live to get the great discounts. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।